Hello Everyone, मैं हूँ सचिन और आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल पे जहां हम देख रहे है Java in blues और Java के आज के इस class में हम लोग क्या करने वाले हैं कि string को किस प्रकार से हम लोग reverse कर सकते हैं मतलब उल्टा कर सकते हैं वो हम लोग देखेंगे तो इस program के लिए सबसे पहले मैं यहां पे एक string ले लेता हूँ ठीक है तो मैं यहां पे एक string ले रहा हूँ जिसका नाम जो है मैं यहां पे str दे रहा हूँ और equal to यहां पे अभी मैं लिखता हूँ such in ठीक है यह हमारा string है और उसके बाद में यहीं पे ही मैं और एक variable ले लेता हूँ string का यहाँ पे ही मैं पॉमा देता हूँ और और एक string variable ले लेता हूँ जिसका नाम मैं res दे रहा हूँ यह reverse के लिए ठीक है और equal to इसको हम लोग blank रखते हैं खाली रखते हैं ओके आप हम लोग क्या करेंगे देखिए एक function होता है उस function को उस function के बारे में पहले मैं आपको बता दू यह function क्या होता है कि index मतलब यह सारा एक array की तोर पे जाता है ना जैसे मैं यहाँ पे आपको समझाता हूँ s a t h i n ठीक है हर एक array अपना एक index बन जाता जैसे कि s के लिए s के लिए 0 a के लिए 1 c के लिए 2 h के लिए 3 i के लिए 4 और n के लिए 5 हो जाएं ठीक है तो अगर एक function है function का नाम है care add और care add bracket और यहाँ पे अगर मैं 0 लिखूंगा तो यह मेरे को s return करेगा capital वाला s पहला element अगर मैं one लिखूंगा तो ये मेरे को a return करेगा अगर मैं two लिखूं मतलब जिसका मैं index लिखूंगा मेरे को वही character ये return करेगा ठीक है ये function का ये काम है तो अब मैं क्या करने वाला हूँ यहां से मैं ये सारा चीज़ को हटा दे रहा हूँ तो अब इसी का मदद से हम लोग क्या करेंगे numbers हम लोग उल्टा में लेंगे मतलब reverse order में ठीक है तो अब reverse order में लेंगे last से हम लोगों को सुरू करना होगा अब last सुरू करने का मतलब जैसे यहां पर सचीन है इसमें कितना है one two three four five six है तो अगर मैं six one two six है मगर अगर इंडेक्स वाला है इस आप से देखे तो यहां पर क्या हो जागा कि यह zero है फिर one है फिर two है फिर three है फिर four है फिर five है मतलब last वाला जो allowed character है उसका index number five है तो अब हम लोग को five कैसे मिलेगा तो मैं एक method और आप लोगों को बताना चाहता हूँ एक method और है जिससे string का हम लोग length निकाल सकते हूँ ठीक है तो यहां पर जैसे मैं लिपता हूँ अगर मैं print करके दिखा हूँ तो यह मेरे को क्या देगा अगर अगर यहां पर अगर मैं लिखूं यहां पर मैं लिखूं तो यह मेरे को six देगा ओके मैं कॉंपाइल करके आपको दिखाता हूँ यहां पर error क्यूं दे रहा है कि यहां पर string.length ल, e, n, g, t, h, देखे, th होना चाहिए मैंने यहां पर ht लिख दिया है ठीक है अब ठीक है कि यह अब इसको मैं compile करता हूँ एक बार, compile कि मैंने कोई भी error यहां पर नहीं दिखा रहा है अब वापस हम लोग जलते हैं यहां और इसको मैं एक बार refresh कर रहा हूँ यहां बार्ड में मैं क्लिक करता हूँ और यहां मैं ok करता हूँ अगर output में हम लोग देखेंगे तो देखें यह हम लोग को six मिल रहा है यह six क्या है length of the string है अब मैंने जैसे कहा कि मेरे को last character का index चाहिए तो यहां पर अगर मैं यह जो variable है जिसमें length मिलाता है इससे एक minus कर द value of last element ठीक है the index value of last element तो हम लोग एक लूप चलाएंगे यहां पर मैं four loop चलाओंगा और four loop में मैं क्या करने वाला हूँ कि इसके अंदर में मैं एक i नाम का variable ले रहा हूं और equal to इसमें मैं क्या कर दे रहा हूं L minus 1 कर दे रहा हूं अब L minus 1 से क्या होगा कि last index value of element है ना last element का ज हो जाएगा ठीक है जैसे कि अभी आई में कितना हो जाएगा five हो जाएगा और फिर मैं यहां पे condition दे दूँ कि i का value जब तक 0 से बढ़ा होगा ठीक है तब तक लूप होते रहेगा continue ठीक है या 0 के बढ़ाबर होगा या 0 से बढ़ा होगा तो लूप होते रहेगा चलते रहेगा अब फिर मैं यहाँ पे I में decrement operator यहाँ पे यूज करा हम मतलब हर एक लूप के बाद में I का value घट जाएगा अधिक लूप के बाद में I का value घट जाएगा ठीक है उसके बाद यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ यहाँ पे simple मैं उपर में जो हमारा एक variable था जो खाली है और यह इसका data tag string था इसको लूँगा plus equal to ठीक है और plus equal to मैं क्या कर देने वाला हूँ यहाँ पे मैं यह जो हमारा string है उसको लूँगा और इस पे मैं at वाला function यूज़ कर रहा हूँ और इसके अंदर मैं क्या करने वाला हूँ मैं I को pass कर देने वाला हूँ ठीक है अब इस I को pass करने सकता होगा कि मेरे को यहाँ पे सबसे पहले last वाला element मिलेगा क्योंकि I का value 5 आएगा तो यह कुछ इस प्रकार से बनेगा care at और bracket open close के अंदर में I का value 5 से start होगा तो 5 आएगा मतलब n तो क्या हो जाएगा n कहां पे store हो जाएगा n ser में store हो जाएगा ठीक है कहां पे store हो जाएगा वो ser में store हो जाएगा फिर यहाँ जब 4 मिलेगा तो मेरे को उसका next element फिर 3 मिलेगा तो फिर उसका next element इस तरह से यह कब तक जाएगा जब तक कि 0 तक नहीं जाएगा और 0 will give over give the first element of the string 0 क्या देगा 0 पहला element देदेगा इस प्रकार से हमारा जो string होगा वो reverse हो जाएगा अब मैं क्या करने वाला हूँ इसको यहाँ मैं print कर दूँगा R.E.S. को अभी यहाँ पे मैंने एक बहुत बड़ा गल्ती किया है कि मैंने यहाँ पे comma नहीं दिया ठीक है न अब वो comma मैं यहाँ देदेता हूँ और इसके बाद मैं यहाँ compile करता हूँ और compile करने के बाद वापस हम चलते हैं यहाँ पे और मैं यहाँ पे right click करता हूँ और void main में क्लिक करता हूँ और फिर ok में क्लिक करता हूँ और अब हम लोग देखेंगे इसका आउटपूट तो यहाँ पे तो आउट पूट कुछ भी नहीं आ रहा है तो देखें आ रहा है तो गया ताउटपूट हमारा तो क्या दिखा रहा है यहाँ पर आम लोगों ने तो सचिल लिखा था मगडर आउटब जो आए यह उल्टा आ करते हैं